हालो फ्रेंड्स आइम गीता and welcome to गीता TechSecret फ्रेंड्स आज इस वीडियो में मैं आप से सेर करूँगी जीमेल से कैसे फोटो सेंड करते हैं दुसरा जीमेल आईडि पर फ्रेंड्स इसके लिए आपका मुबाइल पर जीमेल आप्लेकेशन होना चाहिए और आपका Gmail पर एक ID क्रियेट होना चाहिए तब ही जाके आप Gmail से आसानी से फोटो सेंड कर सकते हो दूसरा Gmail ID पर तो चलिए फ्रेंट्स इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले फ्रेंट Gmail आप्लिकेशन को ओपन करना होगा जैसे आपका Mobile पर Gmail आप्लिकेशन आप ओपन कर देंगे तब ही जाके आप किसी को भी फोटो सेंड कर सकते हैं तो नीचे देखिए फ्रेंट्स आप जैसे ओपन करते हैं एक Pencil का सिंबल दिखाई दे रहा अभी हमें क्या करना होगा फ्रेंट्स इस Pencil सिंबल का उपर क्लिक करना होगा जैसे आप Pencil सिंबल क्लिक करते हूँ तो आप देख सकते हो फ्रेंट्स उपर एक From का अड्रेस है मतलब आप जिस Email ID से लगइन किये हैं उस Email ID का अड्रेस उपर दिखाई दे रहा नीचे two address है आप जिसको भेजना चाहते हो, mail का photo send करना चाहते हो, उनका address यहाँ पर डालना होगा अब डाल देने के बाद नीचे subject का option है, अगर आप subject में कुछ लिखना चाहते हो, अब जिस related photo send करना चाहते हो, जिस topic related, अब ऐसे subject लिख सकते हो, आप नीचे box भी है, उसमें भी है, आप subject description सब कुछ लिख सकते हो इस सब लिख देने के बाद, friends, आप उपर देखे हैं कि attach का option दिखाए दे रहा, तो अभी हमें क्या करना होगा, इस जो attach का option है, इसका उपर अभी click करेंगे attach file जैसे ही करते हैं, friends, तब ही जाके direct आपका phone का जो gallery है, वहाँ पर आप जितने सारे भी images, photo जो भी आप save करके रखते हो, वो सारे के सारे ही आप इस तरह का show हो जाएगा, अब जिस photo को आप select करके mail करना चाहते हो, simple सा उस mail photo का उपर आपको click करना होगा, फिलनल इस photo को जाते हैं, इसका प्रोटिक करते ही, वो photo automatic attach हो जाएगा, अगर आप one more photo भी लगाना चाहते हो, same procedure attached file को उपर जाएगे, attach file उपर आने का बाद, अब यहाँ से आपका जो phone का gallery है, वहाँ से आप कितने सारे भी photo select कर सकते हो, अब जैसे image वाल option पर जाएगे, आप camera से या जैस लग जाएगा, बाद में आप इसे जो photo आप send कर दिये, सब लगा दिये, बाद में आप उपर जो send का option दिखाई दे रहा, अभी हमें क्या करना होगा, friends, send option का उपर click करना होगा, simple सा आप send करते ही, कुछ ही seconds में email जो है, photo चला जाएगा, उनका जो सामने वाला को photo जो ही receive हो जाएगा, तो इसे तरह, friends, अगर आप किसी को भी photo send करना चाते हो, एक Gmail ID से दुसरा Gmail ID को तो आप कर सकते हो, mail send करने के पाद आप अगर आप delivery हुआ कि नहीं हुआ, इसको check करना चाते हो, तो send mail में भी आप check कर सकते हो, अगर जिसको भी send mail delivery हो गया है, photo send हो चुका है, आप भी mail आप status भी check out कर सकते हो, अगर इस वीडियो के एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट शेयर भी कर दीजिएगा, जो चैनल पर नया है, प्लीज फ्रेंट सब्सक्राइब आवर चानल और अलसो प्रेश तो बेल आइकन, उसमें all notification on कर दीजिएगा, तकी निए वीडियो आप सब फास्टर देख सेकने,